इस वीडियो में हम HIV ELISA test के बारे में बात करेंगे। आप क्या जानेंगे कि HIV ELISA test कब करनी चाहिए, इस टेस्ट का window period क्या होता है, एक्यूरेसी कितनी होती है, कितनी बार टेस्ट कराना चाहिए और खर्चा कितना आता है। तो मैं आपको YouTube की सबसे बड़ी H I V AIDS channels पर आपका स्वागत करता हूं। एलाइजा एक शॉर्ट फॉर्म है और जिसका फुल फॉर्म होता है एंजाइम लिंक इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। कितने प्रकार की होती है? तो फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन को आजकल इस्तेमाल नहीं किया जाता। जो थर्ड जनरेशन है उसके अंदर एंटीबॉडी को डिटेक्ट करते हैं, ढूंढते हैं। इसमें दो प्रकार है। एक है जो रैपिड टेस्ट, मतलब 30 मिनट के अंदर हो जाती है, जो कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, वह क्वालिटेटिव टेस्ट है। इसका मतलब है कि एंटीबॉडी है या नहीं उतना ही बताया जाएगा। और दूसरा किस्म का होता है जिसको लेबोरेटरी में प्रोसेस कर कर मशीन के अंदर टेस्ट किया जाता है और वह है क्वांटिटेटिव टेस्ट। इसका मतलब ये होता है कि एंटीबॉडी की मात्रा कितनी है वो भी उस रिजल्ट में आएगा। तो आज हम जो बात करेंगे वो थर्ड जनरेशन एंटीबॉडी जो मशीन के अंदर होता है, जो क्वांटिटेटिव टेस्ट होता है, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। रैपिड टेस्ट के बारे में हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया रखा है और जो fourth generation P twenty four antigen plus antibody है उसके लिए भी अलग सा वीडियो है। तो चलिए बात करते हैं मशीन में करने वाले H I V ELISA test के बारे में। अब ये टेस्ट कहाँ पर उपलब्ध होती है? यह टेस्ट प्राइवेट लेबोरेटरी में उपलब्ध होती है। प्राइवेट लेबोरेटरी में इसका खर्चा कितना आता है? तो इसका खर्चा करीबन पाँच सौ रुपये के आसपास आता है। इसमें कैसे करते हैं? तो इसमें आपको ब्लड देना होता है। उस ब्लड को प्रोसेस कर कर एक ऐसी ट्रे होती है जिसके अंदर 96 छोटे छोटे छेद होते हैं और उसके अंदर वो रिएजेंट और टेस्ट कर कर एक साथ में 96 टेस्ट हो सकता है और उस जो ट्रे है उसको मशीन के अंदर रखते हैं और तीन से चार घंटे के अंदर इसका रिजल्ट आ जाता है और एक साथ में 96 टेस्ट का परफॉर्मेंस हो सकता है। अब इस टेस्ट से क्या पता लगता है? तो इस टेस्ट से H I V one and H I V two के सामने एंटीबॉडी शरीर के अंदर है कि नहीं वो पता लगता है। एंटीबॉडी का मतलब ये होता है कि जब भी एच I V का वायरस अपनी बॉडी के अंदर जाता है तो अपना बॉडी उसके सामने लड़ने के लिए जो भी बनाता है, जो सैनिक बनाता है, उसको एंटीबॉडी कहते हैं। और यह टेस्ट क्वांटिटेटिव टेस्ट है, मतलब एंटीबॉडी की मात्रा कितनी है वो भी इसमें बताया जाएगा।
अब window period का क्या मतलब होता है? एचआईवी जब शरीर के अंदर दाखिल होता है तब हमारे शरीर में एचआईवी के एंटीबॉडी नहीं होते। कुछ समय बाद, करीबन एक महीने के बाद एंटीबॉडी बनना शुरू हो जाते हैं और सभी लोगों में वो तीन महीने के अंदर बन जाते हैं। तो उसको एक से तीन महीने का एवरेज समय लगता है एंटीबॉडी को पर्याप्त मात्रा में बनने के लिए। तो एचआईवी का टेस्ट, जो एंटीबॉडी टेस्ट पॉजिटिव आने में तीन महीने तक का वक्त लग सकता है। तो ये जो समय है एचआईवी का वायरस का बॉडी के अंदर जाना और हम लेबोरेटरी में उसको साबित कर सके कि एंटीबॉडी से कि उसको एचआईवी हुआ है, जो अंतराल है उसको बोलते हैं window period. तो सभी को एंटीबॉडी वाला टेस्ट है वो इसका window period तीन महीना है, तो तीन महीने के बाद ही टेस्ट कराना चाहिए। तो यहाँ पर HIV ELISA test है कब कर सकते हैं? तो आप तीन महीने के बाद कभी भी कर सकते हैं। कभी भी का मतलब आप तीन महीने पे एक दिन पे कर सकते हैं, तीन साल पे कर सकते हैं या तीस साल पे कर सकते हो। जो रिपोर्ट्स आएगा इसमें इसमें रेफरेंस वैल्यू या तो नॉर्मल वैल्यू ऐसा कुछ राइट हैंड साइड पर अक्सर लिखा हुआ आता है। मान लीजिए कि इस किस्म का जो एक, एक, एक एग्जांपल ले लेते हैं कि रिपोर्ट है उस पर लिखा है कि लेस देन वन मतलब एक से कम मतलब नेगेटिव और एक से ज़्यादा मतलब पॉजिटिव। ये वैल्यू मशीन और रिएजेंट के आधार पर अलग भी हो सकती है। यहाँ पर एक सिर्फ एग्जाम्पल है। अब मान लो नेगेटिव या नॉन रिएक्टिव का मतलब क्या होता है? यदि किसी टेस्ट का रिजल्ट 0.01 से लेकर 0.99 तक इसके बीच में कुछ भी आता है तो उसको नेगेटिव रिजल्ट या तो नॉन रिएक्टिव रिजल्ट दिया जाएगा और इसका मतलब ये है कि उस व्यक्ति को एचआईवी रिपोर्ट में से एचआईवी नहीं है। और लोग अक्सर पूछते हैं कि सर मैंने दो बार टेस्ट कराया था, पहली बार किस कंपैरिजन में दूसरी बार में मेरा रिजल्ट का जो वैल्यू है वो ज़्यादा आया लेकिन वो एक से कम ही है, तो इसका क्या मतलब है? तो इसका सिर्फ यही मतलब है कि दोनों बार आपका रिपोर्ट नेगेटिव है। इसका मतलब ऐसा नहीं होता कि धीरे धीरे आपको एचआईवी पॉजिटिव हो जाने की संभावना है, ऐसा मतलब बिल्कुल नहीं होता। दोनों का मतलब यही है कि आप दोनों बार आपको एचआईवी नहीं पता चला। यदि टेस्ट का रिजल्ट एक से नज़दीक आता है, मान लो किसी का 0.92 आता है, तो क्या उसको भविष्य में एचआईवी हो जाने का खतरा है? तो ना, ऐसा भी बिल्कुल नहीं होता। एक से कम मतलब आया है तो आपको नेगेटिव, वो चाहे 0.92 92 आए या तो 0.99 आए, हर केस में आपका रिवोज आपको एचआईवी नहीं है ऐसा ही माना जाएगा। अब पॉजिटिव या तो रिएक्टिव का क्या मतलब है? जब इस टेस्ट का वैल्यू एक से ज़्यादा आएगा तब इसको पॉजिटिव या तो रिएक्टिव रिपोर्ट दिया जाएगा और इसका मतलब ये है कि इंसान को एचआईवी है।
कभी कभार रिपोर्ट का जो वैल्यूएशन होता है उसमें वैल्यू 500 से भी ज़्यादा या तो 1000 से भी अधिक होता है। तो लोग अक्सर पूछते हैं, क्या इसका मतलब ऐसा है कि बीमारी ज़्यादा है, ऐसा होता है क्या? तो नहीं, इसका मतलब ऐसा नहीं होता। एंटीबॉडी ज़्यादा हो या कम हो, 500 हो, 1000 हो या 10 हो, आपको इससे इतना ही पता चलता है कि आपको एचआईवी है, लेकिन आपकी बीमारी की मात्रा कितनी है वो आप इस रिपोर्ट से पता नहीं लगा सकते। उसके लिए अलग से सी डी फोर और एच आई वी वायरल लोड का रिपोर्ट होता है। कभी कभार इनडिटर्मिनेट, इक्विवोकल, इक्विवोकल और इनवैलिड नाम का रिपोर्ट में रिजल्ट भी आता है, लेकिन ये बहुत ही कम देखने को मिलता है। तो इसका मतलब ये होता है कि इस रिजल्ट से, इस टेस्ट से आपको कंफर्म नहीं हो पाया कि आप पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, तो उसके लिए आपके पास या तो कोई हायर लेवल का टेस्ट कराइए, जैसे कि फोर्थ जनरेशन टेस्ट या तो पीसीआर टेस्ट, या तो कुछ महीनों बाद वापस आपका रिपोर्ट कराइए। अब रिपोर्ट नेगेटिव या तो नॉन नेगेटिव आए तो क्या करें? यदि आपने आपका आखिरी एक्सपोजर से तीन महीने के बाद ये टेस्ट कराया है तो आपको और कोई टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। और यदि पिछले तीन महीने में आपने कोई हाई रिस्क एक्टिविटी किया है तो आपको आखिरी एक्सपोजर से तीन महीने बाद वापस एक बार टेस्ट कराना रहेगा। यदि एलाइजा का रिपोर्ट पॉजिटिव आए तो क्या करें? इसके लिए आपको दोबारा दूसरी कोई दो रैपिड टेस्ट या तो एलाइजा टेस्ट से टेस्ट करना होगा, या तो फोर्थ जनरेशन एलाइजा टेस्ट जिसको H I V D O, H I V combo या तो P twenty four antigen plus antibody से नाम से जाना जाता है, दोनों में से एक ऑप्शन से आपको अपना टेस्ट कराना रहेगा। अब इस टेस्ट का एक्यूरेसी कितना होता है? तो यदि आपका रिपोर्ट नेगेटिव आता है और आपने आखिरी एक्सपोजर से तीन महीने बाद ही रिपोर्ट कराया है तो उसके बाद आपको कोई रिपोर्ट कराने की आवश्यकता नहीं है। और यदि आपने ये रिपोर्ट तीन महीने के बाद कराया है और यदि पॉजिटिव आता है तो पॉजिटिव रिपोर्ट को कंफर्म करने के लिए आपको किसी और टेस्ट, एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट या तो वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट या तो पीसीआर टेस्ट या तो और दो रैपिड टेस्ट से कंफर्मेशन करने की ज़रूरत होती है। अक्सर लोग पूछते हैं कि एआरटी के इलाज के बाद टेस्ट में कोई बदलाव आएगा क्या, पॉजिटिव ही रहेगा कि नेगेटिव हो जाएगा? तो इसका जवाब है ये हमेशा के लिए पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि एंटीबॉडी हमारे शरीर में एक बार आ जाता है वायरस तो हमेशा के लिए रहता है, तो रिपोर्ट में आपको कोई बदलाव नहीं होगा। मैं H I V AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya. यदि आप मेरे से ऑनलाइन या तो क्लिनिक पर आकर कंसल्टेशन करना चाहते हो तो इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। आखिर में चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। Thank you.